बच्चों, हम बात कर रहे थे ऋण पत्रों का निर्गमन एवं मोचन। अगर बात की जाए तो इसके भाग छह में आज हम पढ़ने जा रहे हैं ऋण पत्रों पर ब्याज का लेखांकन। आपको शुरू में ही बता दिया गया है कि ऋण पत्रों का जो प्रतिफल है वो ब्याज होता है। आप किसी कंपनी के ऋण पत्र क्यों खरीदते हैं? क्योंकि कंपनी आपको प्रत्येक वर्ष उस पर निश्चित दर से क्या देती है? ब्याज देती है। तो यहां पर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कंपनी जब ऋण पत्रों पर ब्याज देती है तो उसका किस तरीके से कंपनी लेखांकन करती है। साथ ही साथ इसमें दूसरा बिंदु आप पढ़ेंगे, बट्टे की हानि का अपलेखन करना। जो बट्टा आपने ऋण पत्रों के निर्गमन पर दिया है या आपको ऋण पत्रों के निर्गमन पर जो हानि हुई है उस हानि को किस तरीके से अपलिखित करेंगे, यानी लाभ हानि खाते से चार्ज करेंगे, क्योंकि ये आप सभी जानते हैं कि बट्टा एक पूंजीगत हानि है और इसे आने वाले समय में थोड़ा-थोड़ा करके लाभ हानि खाते से चार्ज किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं ऋण पत्रों पर ब्याज। ऋण पत्रों पर ब्याज, कंपनी अपनी सुविधा अनुसार अपने ऋण पत्रधारियों को ब्याज का भुगतान त्रैमासिक, अर्धवार्षिक या वार्षिक कर सकती है और उसके रजिस्टर्ड स्वामी को, जो कंपनी का रजिस्टर्ड मतलब ऋण पत्रों का जो रजिस्टर्ड स्वामी है, उसे कंपनी उन ऋण पत्रों पर ब्याज दे सकती है। आयकर अधिनियम के अनुसार किसी ऋण पत्रधारी को दिया जाने वाला ब्याज एक निश्चित सीमा से अधिक होता है तो उस पर आयकर काटकर टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, जिसे आप शॉर्ट में कहते हैं टीडीएस, आपने शब्द सुना होगा, भुगतान किया जाता है। इस बिंदु पर आगे बढ़ने से पहले आपको टीडीएस का मतलब भी बताना चाहूंगा। हमारी देश की सरकार का आय का मुख्य स्रोत है कर। उस कर में भी आयकर एक ऐसा कर है जिससे हमारी देश की सरकारें अपनी आय में वृद्धि करती हैं और हमारे देश का संचालन उस कर की आय से ही करती है। तो कर की चोरी रोकने के लिए, क्योंकि हर करदाता कर बचाना चाहता है, सरकार को कर देना नहीं चाहता है, तो वो कई बार गलत तरीके से कर की चोरी कर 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 नहीं देता है। उस कर की चोरी को रोकने के लिए सरकार ने कॉन्सेप्ट बनाया है उद्गम स्थान पर कर की कटौती, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। इसका मतलब है जहां आय उत्पन्न हुई है वहीं उसका कर काट लिया जाए। तो यहां पर यह कॉन्सेप्ट आपको क्यों पढ़ाया जा रहा है? क्योंकि कंपनी ऋण पत्रधारी को ब्याज का भुगतान कर रही है, जो कि ऋण पत्रधारी के लिए क्या है? आय है। तो उस पर जो कर बनता है वो उस कर को कंपनी खुद काटेगी और सरकारी कोष में जमा कराएगी ऋण पत्रधारी के नाम से। ये ही उद्गम स्थान पर कर की कटौती है। इस कर को संग्रह करने का या काटने का दायित्व कंपनी पे डाल दिया गया है कि आप अपने ऋण पत्रधारियों को ब्याज देने से पहले उस ब्याज पर जो निर्धारित दर से कर बनता है वो काट लीजिए और वो सरकारी कोष में ऋण पत्रधारी के नाम से जमा करा दीजिए। इससे कुछ हद तक कर की चोरी को रोका जा सकता है। कंपनी कर काटने के बाद अगले सात तारीख तक, यानी अगले महीने की जो सात तारीख है, उसे सरकारी खजाने में जमा कराएगी। यह ऋण पत्रधारी की ओर से चुकाया माना जाता है। ये तो मैं आपको कह रहा हूं कि ये चुकाया हुआ किसके ब्याज में से काटा है, ऋण पत्रधारी के ब्याज में से काटा है। तो ये माना यही जाएगा कि ये पैसा ऋण पत्रधारी का जमा हुआ है। जब कभी इन फ्यूचर ऋण पत्रधारी अपनी आयकर की विवरणी भरेगा तो उसमें इस चुकाए गए कर का फायदा ऋण पत्रधारी को मिल जाएगा, जिसके लिए कंपनी उसे कर कटौती का प्रमाण पत्र जारी करती है और ब्याज भुगतान की क्या प्रविष्टियां होती है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहां पर टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स को समझ लीजिए, आप एक कंपनी है और आप ऋण पत्रधारी को दिए जाने वाले ब्याज पर क्या करेंगे, कर की कटौती करेंगे। आइए अब बात करते हैं इसकी जर्नल प्रविष्टियों की। सबसे पहले ब्याज देय होने पर, जब ब्याज देय होता है तो क्या एंट्री की जाएगी, Debenture interest account debit to debenture holder to tax deducted at source. Debenture interest account debit, क्यों? क्योंकि कंपनी के लिए डिबेंचर इंटरेस्ट क्या है, खर्चा, तो उसे डेबिट किया गया। टू डिबेंचर होल्डर और to tax deducted at source. मान लीजिए आपको दस हजार रुपए का ब्याज देना है, इस दस हजार में से दो हजार रुपए कर काटने हैं और आठ हजार रुपए आपको ऋण पत्रधारी को देना है, तो डिबेंचर इंटरेस्ट में दस हजार लिखा जाएगा, डिबेंचर होल्डर में शुद्ध राशि लिखी जाएगी कर काटने के बाद जो कि है आठ हजार, और टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स में लिख दी जाएगी कर की राशि। उसके बाद में इन दोनों राशियों का अलग-अलग भुगतान कर दिया जाएगा। ये डिबेंचर होल्डर को ब्याज दिया जाएगा आठ हजार रुपए, जिसकी एंट्री होगी debenture holder account debit to bank, जिसमें वो रकम लिखी जाएगी जो कर काटने के बाद है, और इस रकम को सरकारी खजाने में जमा कराया जाएगा, तो उसकी जर्नल प्रविष्टि होगी tax deducted at source account debit to bank. और अंत में जो आपने डिबेंचर इंटरेस्ट को डेबिट किया है उसे लाभ हानि खाते से चार्ज किया जाएगा, जिसकी जर्नल प्रविष्टि होगी statement of profit and loss account debit to debenture interest. तो क्या प्रविष्टियां करनी है आपको? सबसे पहले ब्याज को देय करना है, फिर ब्याज में से शुद्ध ब्याज की राशि ऋण पत्रधारी को चुकानी है और काटे गए कर को सरकारी खजाने में जमा कराना है, और फिर डिबेंचर इंटरेस्ट को लाभ हानि खाते से चार्ज करना है। आइए इसे समझने के लिए आपकी पाठ्यपुस्तक के उदाहरण सत्रह की बात करते हैं।
एक अप्रैल 2016 को ए लिमिटेड ने सौ रुपए वाले 2000 दस प्रतिशत ऋण पत्र, ये दस प्रतिशत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि आप ब्याज का लेखांकन कर रहे हैं और ऋण पत्रों के आगे जो ब्याज की जो दर दी हुई होती है वो उनके ब्याज की ही दर होती है। तो सौ रुपए वाले दो हजार दस प्रतिशत ऋण पत्र दस प्रतिशत बट्टे पर तो निर्गमित किए हैं और दस प्रतिशत प्रीमियम पर मोचनीय है, यानी जब कभी भी इनको पैसा देंगे तो सौ रुपए की जगह एक सौ दस देंगे, और आज निर्गमित किया है तब इनसे सौ रुपए की जगह मात्र कितने रुपए लिए हैं, नब्बे रुपए लिए हैं। ऋण पत्र के निर्गमन तथा 31 मार्च 2017 की समाप्त अवधि के लिए ऋण पत्र ब्याज से संबंधित रोजनामचा की प्रविष्टियाँ देनी है, ब्याज भुगतान की आपको प्रविष्टियाँ देनी है। आगे बात करते हैं, यह मानकर दर्शाएँ कि ब्याज जो है वो कैसे दिया जाता है, अर्धवार्षिक दिया जाता है, यानी साल में दो बार दिया जाता है। तो आपने अप्रैल 2016 में ऋण पत्र जारी किए हैं। अगर यहाँ बात की जाए तो छह माह बाद, यानी कि आप पहले ब्याज का भुगतान करेंगे सितंबर 30 को और उससे अगले ब्याज का भुगतान करेंगे आप मार्च 31 2017 को, तब उसके छह माह पूरे होंगे। आगे देखें, जिसमें से आधे का भुगतान 30 सितंबर 2016 को तथा शेष 31 मार्च 2017 को किया गया। वही बात है, यहाँ कर की दर 10 प्रतिशत है। आइए अब सबसे पहले इन राशियों को समझ लेते हैं। स्टूडेंट्स अगर आप देखेंगे, चाहे ऋण पत्र प्रीमियम पर जारी किए जाएँ चाहे बट्टे पर जारी किए जाएँ, ब्याज की गणना हमेशा ऋण पत्रों के अंकित मूल्य पर की जाएगी। तो 2000 ऋण पत्र हैं और एक ऋण पत्र का अंकित मूल्य 100 रुपए है। ये ध्यान रखें आप, यहाँ पर आपको इसे 90 से गुणा नहीं करना है, क्योंकि ब्याज हमेशा किस पर दिया जाता है, अंकित मूल्य पर दिया जाता है। ये राशि निकल कर आती है 2 लाख और ये जो 10% है ये ऋण पत्रों की क्या है, ब्याज की दर है। जब आप 10% ब्याज निकालते हैं तो ब्याज की रकम निकल कर आती है 20,000। लेकिन 20,000 ये जो दर होती है ये साइलेंटली बिना कहे ही समझ में आनी चाहिए। वार्षिक ब्याज की दर है 10% आपको साल में एक बार देना है, लेकिन सवाल में लिखा हुआ है कि हमें साल में दो बार देना है, तो इस ब्याज के दो टुकड़े कर दिए जाएँगे, 10,000 पहला ब्याज और 10,000 दूसरा ब्याज। साथ ही साथ कर की दर, तो कर किस पर काटा जाएगा, कर काटा जाता है आय पर, और ये आय है तो यहाँ पर अगर कर काटा जाएगा तो 10,000 का 10% निकालिए आप और आपको पता चलेगा कि 1,000 रुपए कर है और 9,000 रुपए आपको ऋण पत्रधारी को शुद्ध ब्याज के रूप में भुगतान करना है। सेम ट्रीटमेंट यहाँ होगा, वो ही 1000 और 9000। आपको राशि समझ में आएगी। एक बार फिर से समझा देता हूं, 2000 ऋण पत्र हैं, 100 रुपए वाले हैं, 2000 को 100 से गुणा किया, अंकित मूल्य से गुणा करना है, चाहे प्रीमियम पर जारी करें चाहे बट्टे पर जारी करें चाहे सब मूल्य पर जारी करें, क्योंकि ब्याज की गणना हमेशा किस पर की जाती है, अंकित मूल्य पर की जाती है। तो दो लाख का दस प्रतिशत जब हम निकालते हैं तो वो बीस हजार आता है। बीस हजार रुपए वार्षिक ब्याज है, हमें साल में दो बार देना है, तो हमने इसके दो टुकड़े किए, वो आ गए छह छह माह में दस दस हजार। सवाल में लिखा हुआ है कर की दर दस प्रतिशत, तो कर कटता है आय का, आय क्या है, ब्याज है, इस पर दस प्रतिशत जब हम निकालते हैं तो हजार रुपए आते हैं। इसका मतलब दस हजार रुपए का ब्याज देने देते समय एक हजार रुपए आपको काट कर सरकारी खजाने में जमा कराने और नौ हजार रुपए आपको ऋण पत्रधारी के साथ ऋण पत्रधारी को भुगतान करने। सेम ट्रीटमेंट दूसरी बार वाले ब्याज में करना है। तो अब हम जर्नल एंट्रीज करते हैं। पहले यहाँ पर हम निर्गमन की जर्नल एंट्री करते हैं, क्योंकि यहाँ पर निर्गमन और ऋण पत्र के ब्याज दोनों की जर्नल प्रविष्टियां पूछी हैं। तो यहाँ पर पीछे पढ़ाया गया कॉन्सेप्ट काम आएगा। शोधन की शर्त दे रखी है कि आप 10% प्रीमियम पर शोधन करेंगे, और जब निर्गमन के समय ही शोधन की शर्त को दे दिया जाए तो loss on issue of debenture के नाम से डेबिट और प्रीमियम ऑन रिडम्पशन के नाम से क्रेडिट किया जाता है। साथ ही साथ एक बात और बताई थी कि यदि ऋण पत्रों का निर्गमन बट्टे पर किया है और शोधन प्रीमियम पर हो रहा है तो loss on issue of debenture और discount on issue of debenture, इन दोनों को loss on issue of debenture के नाम से ही लिखा जाता है। आइए शुरू करते हैं जर्नल एंट्रीज। 2000 ऋण पत्र हैं, 100 रुपए वाले हैं, 10% बट्टे पर जारी किए हैं, तो 2 लाख का 10% काटने के बाद एक लाख अस्सी हजार रुपए प्राप्त होंगे। तो प्रथम जर्नल प्रविष्टि की जाएगी bank account debit to 10% debenture application and allotment, और इसकी राशि होगी एक लाख अस्सी हजार रुपए। एक बार फिर से देख लें कैसे निकाला। 2000 को 100 से गुणा किया और 10% बट्टा काटा। अब दूसरी प्रविष्टि की अगर बात करूं तो दूसरी प्रविष्टि होगी debenture application and allotment account debit, loss on issue of debenture account debit, जिसमें डिस्काउंट भी लिखेंगे और लॉस ऑन इशू भी लिखेंगे। तो debenture application and allotment account debit, loss on issue of debenture account debit, to ten percent debenture to premium on redemption. एक बार फिर से देख लें, debenture application and allotment account debit, loss on issue of debenture account debit, to ten percent debenture to premium on redemption. आइए अब इसमें अमाउंट फिलअप करते हैं। डिबेंचर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट में लिखी जाएंगी एक लाख अस्सी हजार। लॉस ऑन इशू दो होंगे, बीस हजार तो डिस्काउंट है और बीस हजार प्रीमियम जो कि आप शोधन के समय देंगे उसे भी आप आज ही लॉस मानेंगे, तो ये आएगा चालीस हजार।
टेन परसेंट डिबेंचर में नॉमिनल वैल्यू लिखी जाएगी, फेस वैल्यू लिखी जाएगी जो कि है दो लाख और बीस हजार रुपए प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन है। ये आपके निर्गमन की जर्नल प्रविष्टियां हो चुकी हैं। सवाल में दो तरह की प्रविष्टियां मांगी थी, ऋण पत्रों के निर्गमन की और ब्याज की, तो निर्गमन की प्रविष्टियां कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं ब्याज की। ब्याज की कैलकुलेशन आपको पूरी बताई जा चुकी है। साल भर का ब्याज है बीस हजार, जिसमें छह माह का ब्याज होगा दस हजार। दस हजार में भी दस परसेंट कर काटना है। आइए तो ब्याज को सबसे पहले ड्यू करेंगे। पहला ब्याज जो ड्यू होगा वो होगा तीस सितंबर को, क्योंकि एक अप्रैल दो हज़ार सोलह को आपने ऋण पत्र जारी किए हैं तो छह माह तीस सितंबर को पूरे होते हैं। तो एंट्री होगी debenture interest account debit to debenture holder to tax deducted at source, जैसा कि यहां कर रखा है। डिबेंचर इंटरेस्ट में लिखेंगे दस हजार, डिबेंचर होल्डर में शुद्ध राशि लिखेंगे कर काटने के बाद, और एक हजार रुपए डाल देंगे टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। इसके जस्ट बाद इन दोनों का भुगतान करेंगे। डिबेंचर होल्डर को क्रेडिट किया है, अब डेबिट करेंगे। जब भुगतान करेंगे तो एंट्री होगी debenture holder account debit to bank, जिसकी राशि होगी नौ हजार, और टैक्स चुकाने की एंट्री होगी tax deducted at source account debit to bank, जिसकी राशि होगी एक हजार। Tax deducted at source to bank एक हजार रुपए, डिबेंचर होल्डर टू बैंक नौ हजार रुपए। ये हमने ब्याज का भुगतान कर दिया। अब अगर बात करें तो अगर आप नोट्स में देखेंगे तो चौथी एंट्री है ब्याज को लाभ हानि खाते से चार्ज करने की, लेकिन स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल बनता है साल के अंत में यानी इकतीस मार्च को, तो तभी पूरे ब्याज को एक साथ चार्ज किया जाएगा। तो अब छह माह बाद फिर दूसरी किश्त ड्यू होगी, छह माह बाद इकतीस मार्च को फिर से एक नेक्स्ट जो किश्त है वो ड्यू हो जाएगी ब्याज की, और फिर से सेम एंट्री होगी डिबेंचर इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, राशि भी सेम होगी, debenture interest account debit to debenture holder to tax deducted at source. बस तारीख बदल गई है, अब आ जाएगा दो हज़ार सत्रह मार्च इकतीस, क्योंकि अगले छह माह तभी पूरे होंगे। यहां पर लिखेंगे दस हजार, डिबेंचर होल्डर में लिखेंगे नौ हजार और यहां पर लिखेंगे एक हजार रुपए। अब इन दोनों का अलग अलग भुगतान करेंगे। Tax deducted at source account debit to bank एक हजार, debenture holder account debit to bank शुद्ध रकम चुकाई जाएगी नौ हजार। पूरे एक साल के ब्याज का लेखांकन होने के बाद अब ब्याज को चार्ज किया जाएगा लाभ हानि विवरण से। और अगर आप गौर करेंगे स्टूडेंट्स तो पहले साल आपने दस हजार, पहले छह माह बाद आपने दस हजार से डेबिट किया और दूसरे छह माह बाद आपने फिर से डिबेंचर इंटरेस्ट को दस हजार से डेबिट किया, तो आपकी पुस्तकों में डिबेंचर इंटरेस्ट का खाता बीस हजार से खुल चुका है, जिसे आप एक साथ साल के अंत में स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से चार्ज करेंगे, जिसकी एंट्री होगी, आपने इसे डेबिट करके खोला है, चार्ज करने समय इसको क्रेडिट किया जाएगा और किससे चार्ज करेंगे, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से। तो क्या एंट्री होगी, statement of PNL account debit to debenture interest, और ये राशि होगी बीस हजार रुपए।
ऋण पत्रों पर ब्याज के लेखांकन को समझने के बाद अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट जो हमने इसमें शामिल किया है वो है ऋण पत्रों के निर्गमन पर होने वाली हानि या बट्टे का अपलेखन किस तरीके से किया जाता है। तो आइए बात करते हैं ऋण पत्रों का निर्गमन पर बट्टा हानि को अपलिखित करना। ऋण पत्रों के निर्गमन पर बट्टा तथा हानि, यानी कि बात हो रही है discount on issue of debenture या फिर loss on issue of debenture. Loss on issue of debenture को कब डेबिट किया जाता है? जब निर्गमन के समय ही आपको पता हो कि आप ऋण पत्रों का शोधन काय पर करेंगे, प्रीमियम पर करेंगे। ये दोनों ही हानि किस तरह की हानि है? पूंजीगत हानि है, जिसे या तो पूंजीगत लाभों से, प्रतिभूति प्रीमियम से, पूंजीगत लाभ या पूंजीगत संचय से अपलिखित किया जा सकता है। तब तो एक ही बार में इसे खत्म कर देंगे अगर हमारे पास पूंजीगत लाभ पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो। अथवा statement of profit and loss से भी अपलिखित किया जा सकता है, या फिर जो प्रत्येक वर्ष हम लाभ हानि ज्ञात करने के लिए statement of profit and loss बनाते हैं, जैसे कक्षा 11 में आपने लाभ हानि खाता बनाया है, वैसे कंपनियां बनाती है statement of profit and loss, तो उससे भी चार्ज किया जा सकता है। लेकिन स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से पूरी राशि को एक बार में चार्ज नहीं किया जा सकता, प्रत्येक वर्ष थोड़ा-थोड़ा चार्ज किया जाएगा। वैसे इन हानियों को अपलिखित करने का समय कंपनी अधिनियम में निर्धारित नहीं है, वैसे कुछ नहीं बताया गया है, कंपनी अपने हिसाब से इसे अपलिखित करती है। तथापि इन्हें ऋण पत्रों की अवधि में अपलिखित करना दिया जाना चाहिए। क्या मतलब है अवधि से? मान लीजिए अभी 2021 चल रहा है और कंपनी आज ऋण पत्र जारी करती है और तय करती है कि आने वाले 2030 यानी 10 साल बाद ऋण पत्रों का शोधन कर दिया जाएगा, तो ये हो गई ऋण पत्रों की अवधि। तो यहां पर कंपनी अधिनियम में तो ऋण पत्रों के निर्गमन पर होने वाली हानि को किस तरीके से पीएनएल से चार्ज करना है, किस तरीके से अपलिखित करना है, इस बारे में कोई अवधि या कोई विशेष बात नहीं बताई है। लेकिन सामान्यतः जो ऋण पत्रों की अवधि है, यानी जितने समय तक कंपनी ऋण पत्रों का पैसा प्रयोग कर रही है, ऋण पत्रधारियों का पैसा प्रयोग कर रही है, शोधन से पहले पहले इस हानि को अपलिखित कर देना चाहिए। अपलेखन की प्रविष्टि क्या होगी? यदि पूंजीगत लाभों से अपलिखित करें तो आप सभी जानते हैं कि ये हानियों को जब ये होती हैं तब इन्हें डेबिट किया जाता है, तो जब इन्हें चार्ज करेंगे तो इन्हें क्रेडिट करेंगे और जिससे भी चार्ज करेंगे उसे डेबिट करेंगे। तो यदि पूंजीगत लाभों से करते हैं तो प्रविष्टि होगी securities premium account debit, capital reserve account debit, capital profit account debit, to discount on issue of debentures या फिर to loss on issue of debenture. और अगर लाभ हानि खाते से की जाती है तो भी एंट्री वही है, statement of profit and loss account debit, to discount on issue of debenture, to loss on issue of debenture.
जर्नल एंट्री तो हमने समझ ली है, लेकिन बात आती है कि अपलिखित की जाने वाली राशि का निर्धारण कैसे किया जाए, तो उसके लिए आपकी पाठ्यपुस्तक में दो विधियां दी गई हैं, उनकी बात करते हैं। लाभ हानि विवरण से हानि को अपलिखित करने की दो विधियां हैं। पहली विधि है स्थायी किश्त विधि। ध्यान दें, नाम से ही इसका अर्थ समझ में हो आएगा, स्थायी किश्त विधि क्यों? जब ऋण पत्रों का शोधन एक निश्चित अवधि के पश्चात एक मुश्त किया जाता है, यानी कि जैसा भी मैंने कहा कि 2021 में हमने एक लाख रुपए के ऋण पत्र जारी किए और 2030 में हम एक साथ इन एक लाख रुपयों का शोधन करेंगे। यहां कहने का मतलब एक मुश्त का मतलब एक साथ शोधन करेंगे एक निर्धारित समय के बाद। ऐसी स्थिति में आपको स्थायी किश्त विधि ऋण पत्रों की हानि पर लगानी चाहिए। उस स्थिति में कुल हानि को उस अवधि में बराबर बांट दिया जाता है। जैसे मान लीजिए दस हजार की हानि हुई है और दस साल अवधि है, तो प्रत्येक वर्ष की हानि एक एक हजार होगी। इसीलिए इसे स्थायी किश्त विधि कहा गया है, क्योंकि इसमें प्रत्येक वर्ष अपलिखित की जाने वाली राशि समान होती है। बोर्ड एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। आपने कक्षा ग्यारह में मूल्यह्रास डेप्रिसिएशन चैप्टर पढ़ा होगा और उसमें मूल्यह्रास लगाने की विधि थी स्थायी किश्त विधि। स्थायी किश्त विधि क्यों कहा जाता था उसे? क्योंकि उसमें प्रत्येक वर्ष जो ह्रास लगाया जाता था उसकी राशि प्रत्येक वर्ष समान होती थी। यहां पर भी जो राशि लाभ हानि खाते से चार्ज की जाएगी वो प्रत्येक वर्ष मुख्यतः समान होती है। आइए इस विधि को समझाने के लिए एक उदाहरण हम लेते हैं। उदाहरण के लिए यदि एक हजार दस प्रतिशत ऋण पत्रों को सौ रुपए वाले को आठ प्रतिशत बट्टे पर जारी किया, तो यहां पर हम क्या टॉपिक पढ़ रहे हैं पहले ये बता दूं, क्योंकि अभी पिछले एग्जाम्पल में मैंने इस दस परसेंट को काम लिया था क्योंकि वहां पर हम पढ़ रहे थे ब्याज का लेखांकन। अब हम पढ़ रहे हैं जो आठ प्रतिशत बट्टा हुआ है इस हानि को किस तरीके से हम पीएनएल से चार्ज करेंगे उसके बारे में। तो एक हजार ऋण पत्र हैं, सौ रुपए अंकित मूल्य है और इनका निकाला जाएगा कितना प्रतिशत? आठ प्रतिशत। आठ प्रतिशत जब आप निकालते हैं तो वो आता है आठ हजार रुपए, यानी कि आपको ऋण पत्रों के निर्गमन पर आठ प्रतिशत की हानि हुई है, जो कि राशि के रूप में कितना है? आठ हजार। साथ ही साथ लिखा हुआ है जिनका शोधन पांच वर्ष बाद क्या होगा? एक मुश्त होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहां पर स्थायी किश्त विधि के अनुसार कुल हानि में आपको अवधि में बराबर बांटने के लिए अवधि का भाग देना है। तो प्रत्येक वर्ष की हानि कितनी होनी चाहिए? प्रत्येक वर्ष की हानि होगी आठ हजार कुल हानि है, इसे पांच बराबर भागों में बांटने के लिए पांच का भाग देंगे तो प्रत्येक वर्ष अपलिखित की जाने वाली राशि होगी सोलह सौ रुपए। सोलह सौ रुपए आप प्रत्येक वर्ष लाभ हानि खाते से चार्ज करेंगे। तो ये बात हमने कौन सी विधि की करी? स्थायी किश्त विधि की। स्थायी किश्त विधि के बाद अब बात कर लेते हैं इसकी द्वितीय विधि की।
अस्थायी किश्त विधि, जब ऋण पत्रों का शोधन किश्तों में किया जाता है, आप स्थायी किश्त विधि का जो प्रयोग कर रहे हैं वो तब कर रहे हैं जब आप ऋण पत्रों का शोधन एकमुश्त कर रहे हैं, जबकि आप अस्थायी किश्त विधि का प्रयोग कब करेंगे? जब आप ऋण पत्रों का शोधन किश्तों में करेंगे। जब ऋण पत्रों का शोधन किश्तों में किया जाता है तो हानि की राशि का अपलेखन प्रतिवर्ष ऋण पत्रों की प्रयुक्त राशि के अनुपात के आधार पर किया जाएगा, यानी जितना जितनी राशि आपने ऋण पत्रों की प्रयोग की है उस आधार पर ऋण पत्रों का जो हानि है, ऋण पत्रों की जो हानि है उस अनुपात के आधार पर अपलिखित की जाएगी। इस विधि के अनुसार बट्टे की राशि साल दर साल क्या होती है, अपलिखित की जाने वाली बट्टे की राशि साल दर साल क्या होती है, कम होती जाती है। इस कारण इस विधि को परिवर्तनीय किश्त विधि भी कहते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट है ऋण पत्रों की प्रयुक्त राशि, वो कैसे निकालते हैं उसे समझने के लिए बात करते हैं एक उदाहरण की। उदाहरण के लिए कंपनी ने 15 लाख रुपए के 9 प्रतिशत 10 प्रतिशत बट्टे पर निर्गमित करती है। ये 9 प्रतिशत ब्याज दर है और बट्टा है 10 प्रतिशत। तो अभी हम बात कर रहे हैं बट्टे की, बट्टे को किस तरीके से, जिनका मोचन वार्षिक आहरण पर प्रत्येक वर्ष के अंत में 3 लाख रुपए से किया जाना है, यानी कि आज आप ऋण पत्र जारी कर रहे हैं, ऋण पत्रधारियों से 15 लाख रुपए वसूल कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ कह रहे हैं कि प्रत्येक वर्ष के अंत में आप 3 लाख रुपए का शोधन कर देंगे। 3 लाख रुपए पहले साल के अंत में, 3 लाख रुपए दूसरे साल के अंत में, 3 लाख तीसरे साल के अंत में। तो यह हो गया किश्तों में शोधन। अपलिखित की जाने वाली बट्टे की राशि की गणना कैसे करेंगे वो देखिएगा। इस तरह से आपको बकाया राशि निकालनी होगी। बकाया राशि समझें, प्रथम वर्ष में बकाया राशि कह दो या प्रयुक्त राशि कह दो पूरी 15 लाख है। हालांकि आपने साल के अंत में 3 लाख रुपए चुका दिए होंगे, लेकिन साल भर आपने प्रयुक्त कितनी की, पूरे पूरे 15 लाख रुपए। फिर आपने 3 लाख चुका दिए तो दूसरे साल आपने कितने प्रयुक्त किए, 12 लाख रुपए। फिर आपने 3 लाख रुपए चुका दिए तो आपने कितने प्रयुक्त किए, 9 लाख रुपए। फिर आपने 3 लाख रुपए चुका दिए तो चौथे साल में आपने कितनी राशि प्रयुक्त की, 6 लाख। और पांचवें साल में आपने 3 लाख प्रयुक्त किए और पांचवें साल के एंड में आपने 3 लाख रुपए चुका दिए। तो यहां पर जो अनुपात निकालना है वो प्रयुक्त राशि का निकालना है। अब बात करते हैं इस अनुपात को, अगर आप देखेंगे तो सब में 5 0 कॉमन है, इस कारण इनका अनुपात आएगा 5 अनुपात 4 अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक, जिसका योग है पंद्रह। अगर मैं कुल हानि की बात करूं तो पंद्रह लाख रुपए के ऋण पत्र जारी किए हैं जिन्हें दस प्रतिशत बट्टे पर जारी किया गया है। तो पंद्रह लाख का दस प्रतिशत हानि होती है एक लाख पचास हजार। तो हानि की कुल रकम है एक लाख पचास हजार, जिसे पांच सालों में इस अनुपात के आधार पर बांटा जाएगा। यदि इनका शोधन एक मुश्त होता तो एक लाख पचास हजार की हानि में आप पांच साल का भाग दे देते, प्रत्येक वर्ष की हानि तीस हजार हो जाती। लेकिन ये किश्तों में शोधन है तो इसमें हानि को प्रयुक्त राशि के अनुपात में अपलिखित किया जाएगा। एक लाख पचास हजार कुल हानि इंटू पांच बटा पंद्रह, इसे अनुपात में बांटना है, पांच ये वाला और पंद्रह इसका योग है। एक लाख पचास हजार इंटू चार बटा पंद्रह, एक लाख पचास हजार इंटू तीन बटा पंद्रह, एक लाख पचास हजार इंटू दो बटा पंद्रह और एक लाख पचास हजार इंटू एक बटा पंद्रह। जब आप इसे हल करते हैं तो ये राशि आती है पचास हजार, ये राशि आती है चालीस हजार, ये राशि आती है तीस हजार, ये राशि आती है बीस हजार और ये राशि आती है दस हजार। जैसा कि इन्होंने विधि में समझाया था कि इस विधि में प्रत्येक वर्ष बट्टे की राशि साल दर साल घटती रहती है, इसलिए इसे परिवर्तनीय किश्त विधि कहते हैं। आप देख सकते हैं इसमें प्रत्येक वर्ष बट्टे की राशि कम होती जा रही है, क्योंकि शुरू के वर्षों का अनुपात ज्यादा होता है और बाद के वर्षों का अनुपात कम होता है, जबकि स्थायी किश्त विधि में प्रत्येक वर्ष राशि समान होती है। आइए अब इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपकी पाठ्यपुस्तक का उदाहरण संख्या 18। ए लिमिटेड कंपनी ने एक लाख रुपए के नौ प्रतिशत ऋण पत्रों को छह प्रतिशत बट्टे पर निर्गमित किया है। छह प्रतिशत बट्टे पर एक लाख रुपए के ऋण पत्र हैं और छह प्रतिशत बट्टे पर निर्गमित किया है, तो एक लाख का छह प्रतिशत कुल हानि छह हजार रुपए है। ये ऋण पत्र पांच वर्षों के विस्तार में वार्षिक किश्तों में बराबर राशि में मोचित होने हैं, यानी आप पांच साल में इनका शोधन करेंगे और बराबर, यानी प्रत्येक वर्ष आप बीस बीस हजार रुपए चुकाएंगे। तो प्रथम साल में आपने कितनी राशि प्रयुक्त की? पूरी एक लाख, फिर आपने बीस हजार चुका दिए, तो दू-, दूसरे साल में आपने अस्सी हजार प्रयोग किए, फिर बीस हजार चुका दिए, तो साठ हजार प्रयोग किए, फिर बीस हजार चुका दिए, तो चालीस हजार प्रयोग किए और फिर बीस हजार लास्ट में आ जाएंगे। तो सबसे पहले तो बट्टे की राशि निकालते हैं और फिर साथ ही साथ आपको ऋण पत्रों के निर्गमन बट्टे को पांच वर्षों में दर्शाएं, यानी आपको खाता यहां तैयार करना होगा। तो खाता किस तरीके से बनाते हैं वो बाद में बात करेंगे, पहले वर्किंग नोट तैयार कर लेते हैं। तो ऋण पत्रों के निर्गमन पर कुल हानि है एक लाख इंटू छह परसेंट आपको निकालना है, जो कि है छह हजार। अब इस छह हजार की राशि को किस तरीके से अपलिखित करेंगे उसके लिए आपको फिर से वही टेबल बनानी होगी। प्रयुक्त राशि पहले वर्ष एक लाख, फिर अस्सी हजार, फिर साठ हजार, फिर चालीस हजार और फिर बीस हजार। सवाल में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि हम बीस हजार का शोधन करेंगे, बस ये लिखा हुआ है कि पांच समान किश्तों में शोधन करेंगे। तो एक लाख में पांच का भाग देने पर राशि बीस हजार हमने निकाल लिया और उसे हम घटाते गए ताकि हमें प्रयुक्त राशि पता चल सके। अनुपात की बात करें तो पांच चार तीन दो एक, कुल हानि छह हजार इंटू पांच बटा पंद्रह, छह हजार इंटू चार बटा पंद्रह, छह हजार इंटू तीन बटा पंद्रह, छह हजार इंटू दो बटा पंद्रह और छह हजार इंटू एक बटा पंद्रह। जब आप इसे हल करते हैं तो ये आता है आपके दो हजार रुपए, सोलह सौ, बारह सौ, आठ सौ और चार सौ। अब बात करते हैं, ये हानि तो आप समझ चुके होंगे, तो अभी हमने समझा है। डिस्काउंट अकाउंट किस तरीके से बनाया जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से समझें। Discount on issue of debenture ये एक अकाउंट ही है, जैसे आपने कक्षा ग्यारह में लेजर की है, लेकिन पांच सालों का एक साथ है, इसलिए आपको इस तरीके से ये नजर आ रहा है। सबसे पहले बात करते हैं, जब हम डिबेंचर को इशू करते हैं तो हम डिस्काउंट को डेबिट करते हैं और हम एंट्री करते हैं debenture application allotment account debit, discount on issue of debenture account debit to debenture. तो जब हम लेजर करेंगे तो discount on issue of debenture में लिखा जाएगा टू डिबेंचर और कुल राशि लिख दी जाएगी डिबेंचर डिस्काउंट के सामने वाली, जो कि है छह हजार। अब ये जो राशि आपने निकाली है ये प्रत्येक वर्ष पीएनएल में जाएगी। तो आपको नजर आ रहा होगा इधर बाय स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में आपको वो राशि लिखनी है जो आप पीएनएल से चार्ज करेंगे, क्योंकि आपको सवाल के शुरू में ही यहां पर बताया गया था कि पीएनएल से चार्ज करने की एंट्री होती है statement of profit and loss account debit to discount on issue of debenture. तो जब आप discount on issue of debenture account बना रहे हैं तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल को बाय में लिखेंगे। तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में लिखेंगे कितना, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में प्रथम वर्ष में प्रथम वर्ष की राशि लिखेंगे और प्रथम वर्ष की राशि कितनी आ रही है दो हजार रुपए, तो यहां पर आप लिखेंगे दो हजार। छह हजार में से दो हजार घटाने के बाद बैलेंस बच जाएगा चार हजार और अब आप टोटल लगा दीजिए छह हजार छह हजार। जो प्रथम वर्ष का क्लोजिंग बैलेंस है वो सेकंड ईयर का कौन सा बैलेंस होगा, ओपनिंग बैलेंस होगा, तो उसे यहां ट्रांसफर करेंगे। फिर से साल के अंत में स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से राशि चार्ज करेंगे और इस बार की राशि है सोलह सौ रुपए, जैसा कि आपने गणना की है। चार हजार में से सोलह सौ रुपए घटाने के बाद जो राशि बचेगी चौबीस सौ रुपए, और दोनों तरफ का टोटल लगा देंगे चार हजार और चार हजार। जो सेकंड ईयर का क्लोजिंग है वो थर्ड ईयर का ओपनिंग है, तो ओपनिंग बैलेंस यहां उतारेंगे और इस बार थर्ड ईयर में आपको अपलिखित करने हैं पीएनएल से बारह सौ रुपए, तो बैलेंस भी बच जाएगा बारह सौ रुपए।
टोटल लगा दीजिए चौबीस सौ और चौबीस सौ। थर्ड ईयर का क्लोजिंग बैलेंस फोर्थ ईयर का ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा, जो कि बारह सौ रुपए है, और आपने पीएनएल से फोर्थ ईयर में चार्ज किए हैं आठ सौ रुपए, तो बैलेंस बचेगा चार सौ रुपए, क्योंकि बारह सौ में से आठ सौ घटाने के बाद चार सौ बचेंगे। और जो फिफ्थ ईयर का, फोर्थ ईयर का क्लोजिंग, वो फिफ्थ ईयर का ओपनिंग जो कि है चार सौ रुपए, और इसे पूरा पूरा किससे चार्ज कर लेंगे, पीएनएल से, तो आपका discount on issue of debenture account complete होता है। इसी के साथ ऋण पत्रों के निर्गमन की हानि का किस तरीके से अपलेखन किया जाता है वो बिंदु भी समाप्त होता है। अगले वीडियो में मिलेंगे अगले कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।